दोस्तो आज मैं बात करने जा रहा हूं दुनिया की सबसे बहत्रीन लग्जिरिस कार कमनी में से एक लैंड रोवर के बारे में जो कि लैंड रोवर अपने स्टायल टेक्नलोजी लग्जिरिस प्रांट के कारण लबग दुनिया के हर एक देश में अपना एक अलगी पैचान मना चुकी है जो कि इस कमनी के सुरुआत इंगलैंड के लंडन सिटी में हुआ था तेकिन आज इतने बड़ी कमनी को टाटा मोटर ने पूरी तरच अपने अंडर में ले लिया है लेकिन कि आप जानते हैं कि लैंड ओवर कमनी के सुरुआत लैंड ओवर नाम से नहीं हुई थी और साथी साथ के आपको पता है किस कमनी के सुरुआत साइकल बनाने इस हुई थी तो इसलिए आज मैं आपको Land Rover की अद्बूत कानी के बारे में सुरूच से बताने जा रहा हूँ कि आखिर का Land Rover Company Cook किस तरीके से इस्टैबलिश किया गये था तो दोस्तों बात कुछ ऐसी है कि जब England के London City में 14 December 1854 को John Campte Stallion नाम के एक इंसान का अजम्द हुआ था और जब वो 18 साल के थे हैं तब वो England के commentary नाम के एक city में अपने अंकल जम्द स्टाली के साथ काम करने ले सिफ्ट हो गये थे हैं जो कि उनके अंकल एक बहुत बड़े cycle इंवेंटर थे हैं या तो ऐसे कली जे कि उनके अंकल cycle में इतने माहिर थे हैं कि उनको father of cycle का पड़ भी दिया गया है और जोन अपनी उससी अंकल के साथ रहकर काम क्या करते थे हैं और जब उन्हें अंकल के साथ काम करते करते पूरे 5 साल हो गयें फिर उसके बाद उन्होंने एक cyclist का साथ मिकर जिनका नाम William Sutton था तो जोन इस्टाले William Sutton के साथ मिलकर 1877 में उन्होंने खुद की कमनी को ली जो कि उन्होंने अपने सरनेम को यूज करके अपने कमनी का नाम स्टालें Sutton रखा और जोन अपने अंकल के साथ रहकर cycle manufacturing के बारे में सिखते थे हैं इसलिए वो लोग अपने सुरुवाती दिनों में अपने कमनी में cycle को developed किया करते थे हैं और साथ इसाथ ट्राइ साइकल को भी developed किया करते थे लेकिन खास बात यह थी कि जॉन अपने cycle को रोवर नाम के ब्रांड से सेल करते थें जैसे कि Mountain Dew Pepsi को की ब्रांड है लेकिन Pepsi को Mountain Dew को Pepsi को नाम से नहीं बेचती है और जॉन और विलियम भी कुछ ऐसा ही करते थी और जॉन की कोसी समय से यह रहती थी कि वो cycle में कुछ नए invention को करें जो कि चलाने में काफी easy हो और साथी साथ safety भी हो लेकिन जॉन जो चाते थे वो तो पूरी हो गई लेकिन इतनी भी जल्ली नहीं जो कि उन्होंने 1885 में रोवर safety bicycle नाम के एक cycle को ड़लॉप किया था जिसमें कि दो similar size के पाई है चैन की मदद से चलते थे हैं जो कि व rover has said the fashion of the world जो कि आप उस cycle और उस magazine को दोनों को अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और जब जॉन के उस cycle के वज़े से उनकी rover brand काफी famous हो गई तब उन्होंने 1890 में अपने कमनी का नाम rover company रख दिया जो कि जॉन की ये business काफी अच्छी चल दी इसलिए वो चाते थे कि अपने कम मोबाइल मेनुफ्रेक्टर कमनी से मोटर साइकल को एसेंबल करके इंगलैंड में बेच दिया करते थे लेकिन इस काम को इस्टार्ट करने के दो साल बादी 1901 में जॉन की अचानक से मौत हो गई जो कि उनकी उमर सिर्फ और 46 साली थी और जब जॉन की मौत हो गई तब जॉ रोवर कमनी के अंतरगत कार को भी मैनुफ्रेक्टर करना शुरू किया गया और अब रोवर कमनी साइकल मोटर साइकल और कार तीनों चिसको खूद मैनुफ्रेक्टर के अकरती थी लेकिन कमनी अभी तक सेफ हो सेफ अपने साइकल के लिए जाने जाती थी और कमनी ऐसे ही ध चीफ इंजिनर के तोर पर जॉइन के लिए था और यही मौरिस सुफ नाइंटी फॉर्टी सेवन में जीप कर से इंस्पैर होकर एक कार सेंपल को जीप तरीके से डिजाइन किये थे जो कि उस कार का नाम उन्हों ने लैंड ओवर रखा था और उनकी यही कार इतनी फेमस हो गई थी कि 30 अपरल नाइंटी फॉर्टी एट को उसकार को वर्ड की फेमस एंस्ट्रेडम मोर्टर सों में लॉंच के गया था और इसकार की पॉपलर्टी के कारण कार की डिमांड भी पहुत चाड़ा हो गए थी और तो और यहां तक की डिमांड के करण लैंड ओवर की कार की सीरीज को भी वनाना पड़ा था जो कि लैंड ओवर की सिरीज को भी उनुपक्रिः किया गया और इसकी पाप्लिटी के कारण 1975 में लैंड ओवर को रोवर कमनी से अलग कर दिया गय को ने एक डूसरे को कमनी बेचा खरीदा बेचा खरीदा जो कि उस पार्ट को मैं इस वीडियो में में सब्सक्राइब कर रहा हूं लेकिन अगर आज की बात की जाए तो आज के समय लैंडवर कमनी को पूरी तरह से टाटा मोटर ने 2008 में अपने अंडर में ले लिया था तो द झाल